हेलो दोस्तों, कैसे हो? आपका स्वागत है Tripan study centre में। आज जो हम करने जा रहे हैं क्लास ट्वेल्थ एनआईओएस बोर्ड का जो है हिस्ट्री का चैप्टर, चैप्टर नंबर 15, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है, अंडरस्टैंडिंग ऑफ 18th century India. यानी देखा जाए तो इतिहास का चैप्टर जो है 15 मार्च, जिसमें हम अठारहवीं सदी में भारत की स्थिति के विषय में जो है विस्तार पूर्वक चर्चा करेंगे। और ये टॉपिक कई मायने में हर एक क्लास के बच्चे के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, चाहे वो सीबीएसई में पढ़ते हो, चाहे एनआईओएस बोर्ड में पढ़ते हो, चाहे यूपी बोर्ड के बच्चे हो, चाहे बिहार बोर्ड के हो, कोई भी बोर्ड के बच्चे हो, सभी के लिए महत्वपूर्ण होगा। साथ में जो कंपटीशन तैयार कर रहे हैं उन बच्चों के लिए भी महत्वपूर्ण रहेगा, खासतौर पर यूपीएससी जो एग्जाम तैयार कर रहे हैं उनके लिए अत्यंत महत्वपूर्ण रहेगा। दोस्तों ये चैप्टर अत्यंत महत्वपूर्ण होने के साथ साथ काफ़ी आपके लिए ज़रूरी भी है। लेकिन आपको पता है चैप्टर स्टार्ट करने से पहले एक बात जो मैं हमेशा कहता हूँ, जिसको आपको सोचना भी चाहिए, विचार भी करना चाहिए और अमल भी करना चाहिए, वो ये है
कि जब भी वीडियो देखिए पूरा देखिए, क्योंकि अधूरा जानकारी सदैव खतरनाक होता है। साथ में एक इंपॉर्टेंट बात ये भी रहता है, अगर आप पहली बार वीडियो देख रहे हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि दोस्तों लाइक कीजिएगा तो बनाने वाले का मनोबल बढ़ता है, सब्सक्राइब कीजिएगा तो इससे ये होता है कि जब भी मैं कोई वीडियो डालूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको समय रहते मिल जाएगा। और देखिए शेयर का मतलब ये होता है कि आपके थ्रू ना जाने किन बच्चों को हेल्प मिल जाए, ये आप भी नहीं जानोगे, इसलिए जो है आप शेयर ज़रूर करो, ठीक है। व्हाट्सएप स्टेटस पे भी लगाओ। दोस्तों Tripan study centre जो कई मायने में बहुत से बच्चों के लिए हेल्पफुल है, चाहे वो एट्थ क्लास हो, नाइन्थ टेंथ इलेवन ट्वेल्थ हो, चाहे वो एनआईओएस बोर्ड के बच्चे हों, ठीक है, चाहे बीए एमए के बच्चे हो, सभी क्लासों के लिए कुछ ना कुछ जो है Tripan study centre में उपलब्ध है। तो इसलिए आपके लिए ज़रूरी है कि आप सब्सक्राइब करके इसको चैनल को जो है सेव कर लो, नहीं तो बाद में अगर रिसर्च करोगे तो शायद आपको ये चैनल प्राप्त ना हो। तो इसलिए सोचना नहीं, विचार नहीं करना है, सब्सक्राइब करके जो है अपने पास सेव करना है। दोस्तों ये तो बात था आपके लिए, लेकिन आप देखते हैं हमारा आज टॉपिक क्या है।
The next topic is the most important here, the Nawab of Bengal. There is an important. The Nawab of Bengal, the Murshid is a Quli Khan, is started his career of Diwan of Bengal under Aurangzeb. Become a virtually independent with the growing of being of the central authority. However, there is a regular sent type tribute to be a Mughal Empire. Alivardi Khan is a deposed the family of Murshid Quli Khan and they made himself their Nawab in a 1739. There is an important point here, the Diwan of Bengal under Aurangzeb, and he was the himself of the Nawab in a 1739.
And this is a Nawab is about this stability and there is a pace and promoted to agriculture, trade and industries. The Nawab here on the stability there is a pace of promoted to the agriculture, trade and industry. The equal opportunity where is given to be both Hindu and Muslim. But the Nawab is could not be visualized. There is a long term of implication of the presence of the European trading companies and neglected of military is a presence is in a 1756 to 1757. At this ancestor of Ali Varda Khan, Siraj Ud-Daulah had to be fight to the English East Company come over to the trading right. Is important here. Uh, the successor of the Ali Bardai Khan and Siraj ud-Daulah is had to be fight to the English East India Company over to trading of right and is defeated in the Battle of the Plassey is the June 1757 is the power there is bear to the sub subjugations of Bengal as well as a India. There is an important here. यहाँ पर देखा जाए तो बंगाल के नवाब, देखिए बंगाल के नवाब जो थे काफ़ी महत्वपूर्ण होता है कि आखिर बंगाल में नवाबों का सिलसिला जो है कब से शुरू हुआ। तो इसमें कोई दो राय नहीं है। कहते हैं औरंगजेब के शासनकाल में दीवान के पद पर आसानी मुर्शिद कुली खान ने जो है केंद्रीय सत्ता की कमजोरी का फ़ायदा उठाकर खुद को स्वतंत्र जो है घोषित कर दिया था। देखिए औरंगजेब, हम जैसे पहले भी मुगल काल के जो है पतन के विषय में हमने चर्चा किया था, इसमें हमने जाना था कि औरंगजेब जो था उसके जो आगे वंशज आए बहुत ही कमज़ोर थे और इसका फ़ायदा जो है बहुत से लोगों के हुआ और बंगाल के नवाब को भी इसका फ़ायदा हुआ कि दीवान के पद पर आसिर जो है मुर्शिद कुली खान ने जो है खुद को जो है फ़ायदा उठाकर स्वतंत्र राजा घोषित कर दिया, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण बात यहाँ पर आता है। हालांकि वह मुगल दरबार में नियमित रूप से शुल्क जरूर भेजा करता था, यानी शुल्क जो है नियमित रूप से भेजता जरूर था, लेकिन वो अपने आप को जो है स्वतंत्र घोषित कर लिया। आखिर इन दोनों बातों में एक बात तो साफ हो जाता है कि चाहे कहते मुगल का राज्य हो या नवाब का हो, बात तो उनको जो था शुल्क से मतलब थी, पैसों से मतलब था और उनको हर्जाना से मतलब था। अली वर्दी खान ने जो है मुर्शिद कुली खां के परिवार के सत्ताच्युत कर के जो है सत्रह सौ थर्टी नाइन में खुद को नवाब घोषित कर दिया। अब यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट बात आता है कि अली वर्दी खान ने मुर्शिद कुली खां के परिवार को सत्ता उचित करके सत्रह सौ थर्टी नाइन में खुद को नवाब घोषित कर दिया। तो देखा जाए तो कहते हैं पहले वो था, उसके बाद इन जो है अपने आप को यहाँ पर राजा घोषित कर दिया। इन नवाबों ने शांति तथा स्थिरता कायम करने की और कृषि के प्रोत्साहन भी किया। हिंदू तथा मुसलमान दोनों को ही सामान्य अवसर प्रदान किए गए, किंतु नवाब अंग्रेजी व्यापारी कंपनी की उपस्थितियों को जो है दीर्घकालीन प्रभावों को जो है भांप न सके।
तथा सैन्य तैयारी में जो है ढिलाई बरत दी। और कहते हैं सन सतारह छपंजा से लेकर सतारह सतवंजा में अली वर्दी खां के उत्तराधिकारी सिराज उल दौला ने जो है व्यापारिक अधिकार हेतु अंग्रेज से युद्ध भी किया। कहते हैं इनमें जो है अंग्रेज के युद्ध जो थे कंटिन्यू चल भी रहे थे। और कहते हैं जून सतारह सौ सतवंजा में प्लासी के जो है मैदान में हुई उसकी पराजय ने बंगाल तथा पूरे भारत में अंग्रेजों का जो है मार्ग प्रशस्त कर दिया। यानी देखा जाए कि अगर यहाँ पर जो है इंडिया के जो राजा पराजित हो गए, जिसके वजह से भारत में जो है अंग्रेज़ों का पूरे रास्ता खुल गया और यहाँ से अंग्रेज़ जो थे अपने आप को अधिक पावरफुल महसूस करने लग गए। तो इसमें कोई दो राय नहीं है। देखिए कहते हैं सत्ता किसी का भी नहीं होता है। बंगाल के नवाब के रूप में देखा जाए तो औरंगजेब के जो है शासनकाल में दीवान पद पर काम करने वाले मुर्शिद कुली खान ने जो है अपने आप को राजा घोषित कर लिया। उसके बाद जो है अली वर्दी ने मुरीद के रिश्तेदारों को जो है हरा के सत्ताच्युत करके वो अपने आप को उनचालीस में खुद को जो नवाब घोषित कर दिया। और उसके बाद संघर्ष चलता ही रहा और उसके बाद अंग्रेज़ों ने जो है बंगाल पे अपना पुण्य अधिकार कर लिए। तो ये सारी बातें जो है काफ़ी महत्वपूर्ण है बंगाल के लिए कि बंगाल जो था नवाबों के अंतर्गत किस प्रकार हुआ और इसका क्या महत्व थी। The next year the Nawab of the Awadh, there is important the Nawab of Awadh with the weakenings of central control of Mughal Suba of the Awadh also say as a emerging ambition of the provisional governor. Is Saadat Khan is Abraham ul Malik. Saadat Khan is a disciplined there is a local jamidars and give a shape to the well paid and the well armies and the well trained to the army. Before his death in 1739, Saadat Khan is made to the provisional head and heredity is a position. And his ancestor is a Sada Safadar is a Jung and the Asaf of Ud Daula is not only to play very decisive role in the politics of northern India, but also give a long-term administrative stability to be a Nawab of the Awadh. Under the is a Nawab is a firstly Firozabad and then to Lucknow became become to the central rival of the Delhi in their sphere of arts, literature and craft. Regional architecture is reflected itself in the form of the Lamborghini and other buildings. The evolution of the dance from the Kathak was the outcome for the culture synthesis. There is important here, a Kathak was the outcome of culture synthesis.
यहाँ पर जो हमारे समक्ष आया है अवध के नवाब के रूप में। देखिए, अवध के नवाब हुए बहुत काफ़ी महत्वपूर्ण है कि नवाब जो है अवध के नवाब का क्या खासियत था और किस प्रकार जो है इन्होंने अपने सूबे पे जो है महत्वाकांक्षा को जो है सरपान किया। यानी अवध के मुगल सूबों में कमजोरियां केंद्रीय नियंत्रण के रहते क्षेत्रीय शासक सादत खान बुरहान उल मुल्क की महत्वाकांक्षा को जो है जगत कर दिया, यानी जागृत कर दिया। तो इसमें जनरल सी बात है, जैसे हमने बात भी किया था, अगर सेंटर के गवर्नमेंट अगर कमज़ोर हो तो सूबे का जो व्यक्ति होते हैं वो जनरल सी बात है कि अपनी प्रभुता स्थापित कर लेती हैं। यही बात यहाँ पर भी हुआ कि अवध के मुगल सूबे ने कमजोरी केंद्रीय नियंत्रण के रहते अपने क्षेत्रीय शासक सादत खान बुरहान उल मुल्क की महत्वाकांक्षा को जागृत कर दी और जो है सादत खान ने स्थानीय जमींदारों के अनुशासित किया, यानी इन्होंने अपने जमींदार जमींदारों क्षेत्रों को जो है अनुशासित किया तथा उच्च वेतन, उच्च शस्त्र सज्जित तथा उच्च प्रशिक्षित सेना का भी आकार दिया। यानी दिया देखा जाए तो धीरे धीरे इन्होंने जो है सैनिक सेना का भी जो है एक नया रूप प्रदान किया। कहते सत्रह सौ उनचालीस में अपनी मृत्यु से पूर्व ही सदर खान ने क्षेत्रीय प्रमुख के पद को जो है वंशागत बना दिया। यानी वंशागत का अर्थ यही होता है कि पिता के बाद पुत्र जो है उस पद पे आश्रित होगा, जो कि यहाँ पर जो है अपनी मृत्यु के पहले ही जो है यहाँ सदर खान ने इसको वंशागत बना दिया। उसके उत्तराधिकारियों में जो है सफदर जंग तथा अफजल उद दौला ने उस सिर्फ उत्तर भारत की राजनीति में अहम भूमिका निभाई, बल्कि अवध की नवाबी को भी प्रशासनिक स्थिरता को प्रदान किया। कहते हैं योग्य शासक होता है तो जरूर जो है प्रशासनिक स्थिरता देखने को मिलता है। नवाबों के नेतृत्व में पहले फैजाबाद तथा बाद में लखनऊ जो है किला साहित्य तथा शिल्प क्षेत्र में जो है प्रगति बनी। यानी देखा जाए तो लखनऊ जो है कला साहित्य शिल्प के क्षेत्र में काफ़ी जो है विस्तृत बनी तरक्की किया। इमामबाड़ा तथा अन्य भवनों में क्षेत्रीय तंत्र कला की झलक भी हमें प्राप्त होती है, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है और ये जरूरी भी है। कहते हैं संस्कृति सामंजस्य के परिणाम स्वरूप कथक नृत्य जैसे शैली का उदय भी हमें देखने को मिलता है। इसमें कोई दो राय नहीं है कि यहाँ पर देखा जाए संस्कृत सामंजस्य के परिणाम स्वरूप कथक का भी यहाँ पर जो है काफ़ी स्टिमुलेट हुआ। यानी ये बात साफ हो गया कि सदत खान ने अपनी मृत्यु के पहले ही उसने वंशागत जो है राज्य शासन को बना दिया और उसके बाद जो है यहाँ पर उसके वंशजों ने ही जो है यहाँ पर राज्य किया। तो काफ़ी महत्वपूर्ण रहता है अवध के लिए। और यहाँ पर कहते हैं एक और भी इम्पोर्टेंट बात है अवध के लिए, जो कथक नृत्य होती है वो अवध का ही then है। तो देखिए ये क्वेश्चन जो है यूपीएससी एग्जाम के अंतर्गत पूछा जा सकता है कि अवध जो है किस राज्य का जो है then है। तो याद रखना कथक कथक नृत्य जो होती है अवध के नवाबों के रिगार्डिंग वहाँ पर ये जो है स्टेबलेट हुई थी। तो ये सारी बातें महत्वपूर्ण रहता है। कहते हैं ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं और हम जो है यहाँ वहाँ भटक रहे होते हैं। तो चलिए ये तो आप पे डिपेंड करता है कि आप किस तरह से जो है समझना पसंद करते हो। मेरा तो एक सदैव एक ही विचार रहता है, अगर आपने जो है सागर में से अगर गागर भरना है तो आपको सागर को पहले देखना पड़ेगा, समझना पड़ेगा, तब जाकर उसमें से जो है गागर भर पाएगी। और यूपीएससी एग्ज़ाम हो चाहे कोई भी कॉम्पिटिशन एग्ज़ाम हो, वो तरह से सागर ही होता है। कुछ भी क्वेश्चन कहीं से भी क्वेश्चन कुछ भी क्वेश्चन उठा के वो डाल देती हैं। तो इसका अर्थ है कि आपको भी जो है इसी तरह की तैयारी करने की आवश्यकता है, आपको जो है चैप्टरों को समझने की आवश्यकता है, तभी जाके जो है आप अच्छे से एग्ज़ाम में जो है एक ही बार में जो है उसको पास कर सकोगे और अच्छे जो है जॉब प्राप्त कर सको। तो ये महत्वपूर्ण बात रखता है। मैं कभी भी आपको गलत रास्ता दिखाने की कोशिश नहीं करूंगा, क्योंकि गलत रास्ता कभी भी आपके जो है भलाई के लिए सही नहीं रहता। तो our next topic is important here, a Sikh of Punjab. There is a most important Sikh as a Punjab. The Mughal force the suppress the Sikh under to the Banda Bahadur. But this did not be put an end of the Sikh resistance of the Mughal authorities. In the 1720th century and the 1730th century, Amritsar is emerged as a center of Sikh activity. The mainly because of there is a premise and the image is a center. Uh, Kapur Singh, there is a most important of the Sikh leader of the time. Operated from it is a weakness and he gradually set about the consolidating a revenue is a calm military system. And some Sikh groups also started to the consolidating themselves as a political force, and this activity is discouraged. There is a time to the Mughal is a gover- governor of the Lahore Suba to set up a independent power base of himself in the region. And there is a first of those is a Samad Khan, and there is a, is a son of the Zakaria Khan is attempted to be control of Savagan's power. After the letters is a dismissed in the 1745, the balance shifted still to further in the favor of the Sikh warrior leaders, such as the Jassa Singhs Ahluwalia, and he later on the founded the kingdom of the Kapurthala. Is important here who is the founder of Kapurthala? There is the Jassa Singh is Ahluwalia, and he is a later on the founded the kingdom of Kapurthala. The mushrooming of packets under the authority of Sikh leaders was the, a feature of the two decades is the proceedings of Ahmad Shah Abdali's invasion of the Punjab, and this process was evident in the eastern Punjab and the Bari Doaba. Bari Doaba, and there is a thought there are principal oppositions faced by the Abdali in the campaigns of the 1750th century and 1760th century. In the Punjab come from the Sikh.
The Marathas also is a play a role of the significance on this occasion. And eventually, while there is a mid and 1760th century, Sikh authorities is, is over, is the Lahore was established and the Afghan were not uh, able to the consider it there is a earlier gain. Under the Ahmad Shah's ancestor, Timur Shah, ruler 70, 72 is 93, some of the territories and town that had been to the taken by the Sikh as such as a Multan and were recovered and the descendant of the Ahmad Shah continued to be a harbor his ambition in the, this direction until the end of the century. But there is 1770 century there is where to dealing with the confederations of about a 60 Sikh is a is a chieftains and some this were to be emerged as a princely is a state under to the British such as a Nawab and the Patiala. Nabha and the Patiala. Nabha is important here and Patiala also. The six is a chiefdoms is a continue to the many of the administrative practice initiated by there is a Mughal. The main is a subordinate of the chief where is give to the Jagir assignment. The precise of the culture of the Mughal bureaucracy is continued to the hall Seve. It was a one such as a chief Ranjit Singh, the grandson of the Charat Singh is a Surkakis, who is eventually bled to the principal transport the very time into a large entity. Ranjit Singh as a effective to rule of the last state for a decline from the 1799 to the 1839. The power of English East India Companies was the growing in all parts of the country during this period. Within the 10 years of the death, the British had an exit to the Punjab. His rise to the power was based on the superior military force and partly the survived by the Europeans is a memory carries and there is a static location of the territories that he had inherited from to the fa- father. Ranjit Singh as a kingdom representing to the is a culmination of near a cent- century of Sikh rebellions and against the Mughal rule. It was based on their intelligent application of the principles of the statecraft. He used as a capital there is a great trading city of the Lahore, which he is captured in a 1799. Having gained to control of the trade route, and he imposed to the monopolies on the trade in a salt, grain, and textile from Kashmir to enhance his the revenues. Using this is a earning, he is built up an army of 40,000 cavalry and infantries by the year of 1809, and he was the up undisputed to the master of the most of Punjab.
यदि बात यहाँ पर हम करें सिख के जो पंजाब के जो है सिख का जो है कैसे जो है स्टेबलेट हुआ, तो काफ़ी महत्वपूर्ण बात आता है कि पंजाब के सूबे में जो है सिखों का कैसा जो है बोलबाला था। और मुग़ल ने जो है मुग़लों ने बंदा बहादुर के नेतृत्व में सिखों का जो है दमन भी किया था। कई मायने में जो है सिखों का दमन हुआ था, वो भी बंदा बहादुर के नेतृत्व में। कहते किंतु इससे मुगलों के प्रति सिख विद्रोह समाप्त नहीं हुए थे और 1720 से लेके 1730 ईस्वी तक के मध्य स्तर जो है सिखों की जो है गतिविधियाँ चलती रह रही है। और कहा जाता है कि मुख्य केंद्र भी बनकर उभरा उस समय, यानी इन गतिविधियों का मुख्य केंद्र जो बनकर उभरा शायद तीर्थों का स्थान होने की वजह से अपनी महत्ता की वजह से, यानी देखा जाए तो यह तीर्थ के स्थान भी था और जो इसकी महत्ता था इस वजह से काफ़ी जो है इसको महत्वता दिया गया कि तत्कालीन सर्वाधिक प्रमुख सिख शासक जो है कपूर सिंह ने उसके आस पास के क्षेत्र में संचलन भी किया। उसने राष्ट्र से जो है सैन्य प्रणाली की स्थापना भी की। कुछ सिख शासकों ने स्वयं को राजनीतिक शक्ति के रूप में संगठित करना आरंभ कर दिया था उस समय, और इस गतिविधियों में लाहौर सूबे के जो है मुगल शासकों को इसके क्षेत्र का स्वतंत्र सत्ता का केंद्र भी बना देने के मसूबों पर अपनी जो है फेर दिया। यानी कहते हैं सारा के सारा जो है उनको क्षेत्रों में जो है फैले हुए थे। पहले जो है अब्दुल सदाद खान तथा बाद में उसके पुत्र जो है जकरिया खान ने नेतृत्व में स्थापित करने के नेतृत्व भी किए, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण बात रखता है। 1745 ईस्वी में जकरिया खान के मृत्यु के पश्चात सिख योद्धा शासकों जिस जैसे जय सिंह सिंह और अबलवालिया ने जो है सत्ता में आए, जो काफ़ी महत्वपूर्ण है। 1745 में जब जकरिया खान की मृत्यु हो गया तो जय सिंह जो थे और जो जस सिंह और जो था अब्दुल वालिया ने सत्ता में आके जो है काफ़ी महत्वपूर्ण योगदान दिया और उन्होंने बाद में जो है कपूरथला राज्य की नींव भी रखी। यानी देखा जाए तो कपूरथला के नींव का रखने का श्रेय जो जाता है जय सिंह जो है अब्दुल वालिया को जाता है। और कहते हैं सिख सैन्य नेताओं के जो है नेतृत्व में सैन्य क्षेत्र का विस्तार पंजाब पर अहमद शाह अब्दाली के आक्रमण के परिचय में महत्वपूर्ण विशेषताएं थी। कहते हैं पूर्वी पंजाब तथा बाहरी दोआब में यह जो है प्रक्रिया परिलक्षित होती थी। हालांकि अब्दाली के अभियानों के विरोध का सामना पंजाब में 1750 से लेकर 1760 में सिखों ने ही किया था और मराठों ने भी इस संघर्ष में महत्वपूर्ण योगदान दिया था। अंततः 1760 के मध्य तक जो है लाहौर में सिखों की सत्ता की स्थापना हो गई थी। तो अफगान अपनी जो है शुरुआती विजय के संगठित नहीं रख सके। यानी देखा जाए तो यहाँ पर जो है अफगान अपनी शुरुआती विजय को जो है संगठित करने में असफल रहे। अहमद शाह के उत्तराधिकारी तैमूर शाह ने सतारह सौ
जो है बहत्तर ईस्वी में से लेके तिरानवे में सिख द्वारा जीते गए कुछ क्षेत्र जैसे सुल्तान कपूर ने जीत भी लिया था तथा जो है अहमद शाह के वंशज शताब्दियों के अंत तक इस लक्ष्य के प्रति जो है प्रयत्नशील रहे, किंतु सतारह सौ सत्तर तक उन्होंने लगभग साठ सिख सरदारों के साथ संधि कर ली थी, जिसमें से कुछ राजा जैसे नाभा और पटियाला ब्रिटिश अधीनस्थ बनकर उभरे थे, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण बात आती है यहाँ पर पंजाब सूबे के अंतर्गत। सिख प्रशासकों ने जो है मुगल बादशाहों द्वारा प्रयुक्त प्रशासनिक व वृत्त को ही जारी रखा। यानी देखा जाए तो सिख प्रशासन ने भी जो बादशाहों, मुगल बादशाह द्वारा प्रयुक्त प्रशासनिक वृत्त को ही जारी रखा और सरदारों के अधीनस्थ को जागीरदार भी दी जाती थी। मुगल नौकरशाही के ईरानी ढंग ने मुख्य रूप से अपनी पकड़ बनाए रखी। ऐसे ही सिख शासक जो है चतर चंतर सिंह ने जो है सुकरचकिया के जो है पुत्र राजा रणजीत सिंह, जिन्होंने इस छोटे राज्य को बड़े साम्राज्य में जो है अल्प समय के लिए संगठित कर दिया था। यानी रणजीत सिंह की स्टोरी तो आपको पता ही होगा, जिसमें जो है काफ़ी सक्षम थे और संगठित करने में महत्वपूर्ण योगदान दिया था। रणजीत सिंह का प्रभावी शासन जो था सतारह सौ निन्यानवे से लेके जो अठारह सौ उनचालीस तक चला, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण समय काल था। यानी रणजीत सिंह का प्रभाव देखा जाए तो जो है सतारह सौ निन्यानवे से लेके जो है अठारह सौ उनचालीस तक चला, यानी करीबन करीबन चालीस साल कम नहीं होते हैं कहते हैं राज्य करने के लिए। और यहाँ पर रणजीत सिंह ने बखूबी करके दिखाया। इस काल में जो है अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी की शक्ति भारत के हर प्रांत में बढ़ रही थी और राजा रणजीत सिंह के कहते राजा रणजीत सिंह की मृत्यु के दस वर्ष उपरांत ही अंग्रेजों ने पंजाब पर जो है अधित्व स्थापित कर लिया था। कहते राजा रणजीत सिंह जो ने जो थे पंजाब के सूबों को जो है अपने अधीनस्थ कर लिए थे और अपने कंट्रोल में कर लिया था। लेकिन जैसे धीरे धीरे अगर देखा जाए, अगर राजा रणजीत सिंह के आपने अगर नहीं देखा है वीडियो तो देख सकते हो, जहाँ पर राजा रणजीत सिंह के इतिहास के जो बखूबी वहाँ पर वर्णन किया गया है, ठीक है। और ये आपको कहीं नहीं हमारे ही चैनल पर मिल सकता है। यहाँ पर राजा रणजीत सिंह के हमने सारी स्टडी जो है पंजाब यूनिवर्सिटी के बच्चों के लिए बनाया था, उसमें रणजीत सिंह के सारी जीवन के बारे में इतिहास है, जिसमें देखा गया था कि अंग्रेज ने धीरे धीरे जो है अपना जो है पंजाब में अपना पैर जमाने में सक्षम हो पाए। और कहते हैं राजा रणजीत सिंह जो था उनके उत्तराधिकारी उतने सशक्त नहीं थे। और कहते हैं धीरे धीरे जो है वहाँ पर जो है रणजीत सिंह के सल्तनत जो है अंग्रेज़ों के अधीन चला गया था, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है। देखा जाए तो कई बार जो है राजा रणजीत सिंह के जीवित रहते हुए भी जो है अंग्रेज़ों ने उनको चुनौती दिया, फिर भी जो है संधि के रूप में उन्होंने जो है उनसे कोई युद्ध नहीं किया। लेकिन उनके जो वंशज थे वो काफ़ी स्ट्रांग नहीं थे, जिसकी वजह से अंग्रेज ईस्ट इंडिया कंपनी जो है जो है पंजाब सूबे पे जो है अपना अधिकार स्थापित कर लिया। और महाराजा रणजीत सिंह के सत्ता के प्रभाव का मुख्य कारण थे उत्कृष्ट सैन्य बल। यानी महाराजा रणजीत सिंह के देखा जाए तो कम अल्प आयु में उन्होंने जो जो उपाधि धारण किया और जो उन्होंने पाया, वो सबसे बड़ा जो उनका था उत्कृष्ट सैन्य बल था। और किराए के रुपये सैनिक तथा उन क्षेत्रों को जो है सामरिक ठिकाने थे जो उन्होंने अपने पिता के विरासत में मिले थे।
महाराजा रणजीत सिंह का शासन जो है सिखों द्वारा मुगलों के संग किए गए संघर्ष के जो है पराकाष्ठा थी, यानी काफ़ी संघर्ष देखने को मिलता है ईस्ट इंडिया कंपनी को राजा रणजीत सिंह के अंतर्गत, तो जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है। और देखा जाए इनके लास्ट शासक जो थे दिलीप सिंह, वो कहते हैं ब्रिटिश भाग गए थे, उसके बाद जो है दोबारा वो आके जो है अपने धर्म को उन्होंने अपना लिया था। कहते हैं वो ईसाई धर्म अपना लिए थे दिलीप सिंह ने, और अंग्रेजों ने उनको संरक्षण भी दिया था, लेकिन उसके पश्चात जो है फिर दोबारा जो है अपने वो राज्य में दोबारा लौट के आ गए थे, जो कि बहुत काफ़ी महत्वपूर्ण उनके जीवन चर्या है और जीवन के जो है उत्क्रांत स्टोरी है। यह एक राजतंत्र शासक के रूप में देखा जाए सिद्धांतों पर आधारित शासन था, यानी देखा जाए तो ये राजतंत्र और शासन तंत्र के सिद्धांतों पर आधारित जो है राजतंत्र था, ठीक है। यानी राजा रणजीत सिंह ने जो था राजतंत्र और जो है शासन तंत्र के रूप में जो है अपने जो है शासन किया था। उन्होंने महान व्यवसायिक नगर लाहौर को भी अपनी राजधानी बनाया था, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है, जिसे उन्होंने जैसे जो है सतारह सौ निन्यानवे में जीता था। और व्यापारिक मार्गों पर नियंत्रण स्थापित करने के उपरांत उसने राज राजस्व में वृद्धि के लिए जो है नमक, अनाज और कश्मीर से वस्त्रों का व्यापार पर एकाधिकार स्थापित कर लिया था। और इन आय स्रोतों का प्रयोग करके उसने जो है चालीस हजार जो अश्वरोही के घुड़सवार सेना के बनाने में किया। और कहते हैं सन अठारह सौ नौ तक जो है वह अधिकतर पंजाब का जो है निर्बाध मालिक बन गया था, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है। कहते हैं चालीस हज़ार रोही और घुड़सवार सेना को बनाने में कहते हैं राजा रणजीत सिंह की बहुत ही जो है महत्वाकांक्षा को जो है उत्कृष्ट करने के लिए पर्याप्त थी, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण था। The next topic is the most important here, Jaipur and other Rajputana state. That is important, the Rajput and other Rajputana state. The Jaipur is earlier is Amber in there is eastern Rajasthan was a, a Rajput uh, principality is a controlled by there is a is a Kachwaha is a clan, and in the earlier 18th century the ruler Jai Singh is a Sawai took the step to increase his power and manifold, and this was done by the arranging to have a Jagir assessment in the vicinity of the home territory. And second here, by the taking of the right on the land revenue through is a farming for collection of a land tax right on their parcel of land that are the rentally by there is the state to, to on the individual, which was gradually made up permanent by the time of his death in the 1743. Jai Singh after the worms Jaipur come to be named and had emerged as a single most important ruler in the region. And most of the larger Rajput states were constantly involved in their petty quarrels and civil wars. Ajit Singh is a Marwara is killed by his own son. Is important. Ajit Singh is a Marwara was killing by his own son.
In the seventeen fifty century is a Sura Surajmal of the Jat ruler of the Bharatpura is like a Jai Singh adopted to the modified form to the Mughal revenue administration in his territories. However, by this time there is a fortune of the Jaipur kingdom were seriously in a question. Under threat from to the Marathas, is records as had to be taken adopt to the short-term physical accession. At the same time, a series of the crop failure in a 1750th century and 60th century adversely to affected the fragile is the agriculture. The second half of the 18th century was thus marked by an economical depression, accompanied by a decline in the political power of Jaipur. During this period, Jaipur became a vulnerable is a target and from to the ambition of the Marathas and Mahadaji Siddhai in a particular. The state are discussed so far with their expansion of the Marathas, where is all the land locked, and this did not mean that is a trade was uh, not an important element in there is a make-up for the kingdom of the Ranjit Singh was the closely is linked to the trade. However, lack of success to the sea as greatly is increasing the vulnerability of a state, and particularly in an era when the major power was the English East India Company itself initially is a maritime enterprise. Is important here. हम अगली पॉइंट की बात करें जो कि जयपुर एवं अन्य राजपूताना राज्य से संबंधित है, तो कहते हैं जयपुर के साथ हमें अन्य राजपूताना राज्य के बारे में भी जानने को मिलेगा, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण बात रहेगा। तो कहते हैं जयपुर व अन्य राजपूताना राज्य के विषय में अगर हम बात करें तो ये बात साफ हो जाता है कि पूर्वी राजस्थान में जयपुर पूर्व में जो है अम्बेयर यानी कछवाहा कुल द्वारा नियंत्रित राजपूत राज्य हुआ करता था। और अठारहवीं शताब्दी के आरंभ में शासक जय सिंह ने सवाई ने अपनी शक्ति के चहु और विस्तार के लिए कुछ कदम अवश्य उठाए थे। और ये थे, पहला अगर देखा जाए तो अपने गृह क्षेत्र को जो है आसपास के क्षेत्रों में अपनी जागीरों की व्यवस्था करना आरंभ कर दिया था, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण थी। अगर दूसरी बात करें तो कृषि के माध्यम से जो है भू राजस्व एकत्र करना और भूमि कर के संग्रह के लिए भूमि के वे खंड प्रयुक्त होने होते थे जो राज्य द्वारा व्यक्तियों के किराए पर मिलती थी, जो कि धीरे धीरे स्थायी हो गया था। और सन सतारह सैंतालीस में उसकी मृत्यु के पश्चात राजा जय सिंह ने, जिसके ऊपर जयपुर नाम पड़ा, देखा जाए तो क्षेत्र का एकमात्र सर्वशक्तिमान शासक बनकर उभरा। अब देखिए यूपीएससी एग्जाम के अंतर्गत क्वेश्चन आ जाता है कि जो है जयपुर के नाम किस राजा के कारण पड़ा, तो आपको समझ होना चाहिए कि राजा जय सिंह के नाम से जो है जयपुर नाम पड़ा, राजा जय सिंह के कारण जो है जयपुर का नाम पड़ा।
अधिकतम राजपूत राज्य छोटे झगड़ों तथा संघर्षों में आपस में ही उलझे रहते थे और मरवाड़ा का जो है अजीत सिंह अपने पुत्र द्वारा ही मारा गया था, जो कि बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट बात आता है। मरवाड़ा का जो अजीत सिंह अपने पुत्र द्वारा ही मारा गया था, जो कि काफ़ी महत्वपूर्णता को जो है उजागर करता है। सन 1750 में जो है भरतपुर के जाट शासक सूरजमल ने राजा जयसिंह की ही भांति मुगल राष्ट्रीय शासन की जो है परिवर्तित पद्धति अपने क्षेत्र में लागू किया था। देखिए, काफ़ी महत्वपूर्ण बात है कि एक राजा को देख के दूसरा राजा जो है उसी प्रकार करने की कोशिश करता है और ये बात यहाँ पर साबित हो जाता है कि 1750 में भरतपुर के जाट शासक सूरजमल ने राजा जयसिंह की भांति मुगलों के राजस्व प्रशासन के परिवर्तन की पद्धति अपने लागू किया था। हालांकि इस समय तक जयपुर राज्य के भविष्य पर प्रश्न चिन्ह लग चुके थे और मराठों ने बढ़ती चुनौती को चलते जो है छोटी अवधि के राजस्व पाने के लिए साधन भी अपनाए गए थे। और इसी समय 1750 तथा 60 के मध्य फसलों की नाकामी ने पहले से ही दुर्बल कृषि की और भी बुरी तरह से प्रभावित किया। कहते हैं कि अगर फसलों की नाकामयाबी होती है तो हर एक क्षेत्र को जो है काफ़ी इफेक्ट देता है। अगर अठारहवीं शताब्दी के उदरस इस प्रकार की जो है आर्थिक मंदी तथा जयपुर की राजनीतिक शक्ति के पतन के लिए माना जाना जाता है। और इस अवधि के दौरान जो है जयपुर मराठे विशेषकर जो है महादाजी सिंधी सिंधिया के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण लक्ष्य बन गया था, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है। ये बात काफ़ी ज़रूरी है कि इस अवधि के दौरान जयपुर मराठे विशेषकर जो महादाजी सिंधिया सिंधिया के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण लक्ष्य बना दिया था। ऊपर वर्णित सभी राज्य जो है सिवाय मराठे के भूमि से जुड़े हुए थे और इसका अर्थ यह नहीं है कि इसके व्यवहार में व्यापार का कोई स्थान नहीं था। रंजीत सिंह का शासन मुख्यतः व्यापार पर ही निर्भर था। यानी देखा जाए तो राजा रंजीत सिंह जो पंजाब सूबे का जो है सम्राट था, मालिक था, उसका देखा जाए तो सारे के सारे जो निर्भरता थी वे वो व्यापार पर ही निर्भर था। हालांकि समुद्र तक पहुंचने के साधनों के अभाव ने राजाओं के पहुंचने की गति नहीं होने में वृद्धि की ही की थी, विशेषकर उस युग में जब ईस्ट इंडिया कंपनी जो कि मुख्य शक्ति थी खुद आरंभ में एक समुद्री व्यापारी थे। यानी देखा जाए तो यहाँ पर रंजीत सिंह जो थे व्यापार में अपना जो है वर्चस्व स्थापित करना चाहते थे। और व्यापार के रूप में आपको पता ही होगा कि ईस्ट इंडिया कंपनी जो है भारत में आगमन हुआ, यानी फर्स्ट जो था वास्को डी गामा का जो है आगमन हुआ, जो कि व्यापारी करने के ही मकसद से भारत में प्रवेश किया था। और कहते हैं ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात रखती है और बहुत ही ज़रूरी था, जिसको आपको अच्छे समझना चाहिए था और नोट डाउन करना चाहिए। ठीक है, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिए। साथ में इंपॉर्टेंट बात ये रहता है कि जितना हो सके इस वीडियो को अपने दोस्तों, अपने रिश्तेदारों, अपने जो भी पढ़ने वाले बच्चे हैं उन तक ये पहुंचाने में आपने Tripan study centre का हेल्प करना है। ठीक है, और एक बात जो बहुत इंपॉर्टेंट है जिसको याद ही रखना है आपने कि अगर पहली बार वीडियो देख रहे थे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, तभी जो है आपको अगले वीडियो का नोटिफिकेशन मिलेगा और आप Tripan study centre के साथ जुड़ जाओगे। और जुड़ने का मतलब है कि हर वीडियो आपका है और आप इसको जो है देख सकते हो, समझ सकते हो और एग्जाम में अच्छे अंक प्राप्त कर सकते हो।